चलो बेटा अगले क्वेश्चन पे आते हैं, मगर एक बात ध्यान रहे कि ये क्वेश्चन, ये लेक्चर आप तब तक नहीं देखेंगे जब तक कि आप इसे खुद से ट्राई ना कर लें। खुद से ट्राई करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन नहीं है जो कि हम ऑलरेडी नहीं कर चुके हों। तो ये क्वेश्चन आपको बनना ही चाहिए, मेरे हेल्प की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत इस क्वेश्चन के अंदर नहीं है। उसके बावजूद भी यदि आपको नहीं बना है तो मैं यहाँ पे पूरा क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ आपके साथ, ठीक है। इन केस आपको डाउट होगा तो वो यहाँ पे रेक्टिफाई हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं, हर एक पॉइंट को मैं डिस्कस करूँगा अच्छे से, ध्यान देना। स्टार्टेड बिजनेस विद cash है, इसका मतलब है बेटा यहाँ पे cash बढ़ा एक तरफ और दूसरी तरफ कैपिटल भी बढ़ा। हाँ, अब आइए इस पे पेड रेंट इन एडवांस, आपने एडवांस में रेंट पे कर दिया, ठीक है, पे कर दिया हमने। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि रेंट हमने एडवांस में दिया है, जो कि हम पहले भी देख चुके हैं, आपको ध्यान होगा, वो हमारा एक्सपेंस नहीं होता है बल्कि एसेट होता है। तो यहाँ पे होगा क्या, यहाँ पे एक एसेट बन जाएगा, इस एसेट का नाम है प्री पेड रेंट। तो एक एसेट हमारा बढ़ गया, क्या, प्रीपेड रेंट, और दूसरा हमारा एसेट जो कम हो रहा है वो है cash. तो हुआ क्या, हुआ ये कि आपके पास दस हज़ार का cash था, ये दस हज़ार का cash कम होके नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड हो जाएगा और एक और एसेट आ जाएगा, एसेट साइड में ही प्रीपेड रेंट कितना, थ्री हंड्रेड। वेरी वेरी सिंपल, ठीक है। चलो उसके बाद आते हैं purchase goods for cash and credit. तो पाँच हज़ार के गुड्स हमने cash में और दो हज़ार के गुड्स हमने credit में ख़रीदे, कुल मिला के हमने गुड्स खरीदे सेवन थाउजेंड के। तो ये गुड्स एक अकाउंट हो जाएगा जो कि हमारे पास सेवन थाउजेंड से बढ़ रहा है, cash हमारे पास से फाइव थाउजेंड कम हो रहा है और क्रेडिटर्स हमारे पास कितने के, दो हज़ार के बढ़ रहे हैं, ठीक है। सिंपल है, बाकी इसमें कुछ भी नहीं है। तो आप देखेंगे तो एसेट साइड में हमारा दो हज़ार बढ़ेगा और लायबिलिटी साइड में भी दो हज़ार बढ़ेगा, ठीक है। Sold goods for cash eight thousand costing four thousand, okay. तो हमने चार हज़ार के गुड्स आठ हज़ार में बेच दिए, तो हमारे पास cash आ जाएगा, कितना आ जाएगा, एट थाउजेंड आ जाएगा, और हमारे पास से गुड्स चले जाएंगे कितने के, फोर थाउजेंड के चले जाएंगे। और, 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 और यहाँ पे हमारा फ़ायदा भी हो रहा है, कैपिटल बढ़ जाएगा फोर थाउजेंड से। तो आप देखेंगे कि आपके पास cash आया एट थाउजेंड, गुड्स चले गए फोर थाउजेंड, तो अल्टीमेटली आपके पास फोर थाउजेंड से एसेट्स बढ़ गए और फोर थाउजेंड से आपका कैपिटल भी बढ़ गया। ठीक है, तो क्लियर है यहाँ पे। अब उसके बाद paid salary four fifty and salary outstanding being hundred. तो अब यहाँ पे क्या करना है समझना, ये फोर फिफ्टी हम सैलरी दे चुके हैं और सौ देना बाकी है। तो मैंने आपको पहले भी बताया बेटा कि हमारा एक्सपेंस हमने दिया हो या देना बाकी हो, दोनों केसेस में एक्सपेंस ही है। तो आपके पास से क्या हो रहा है, आपके पास से cash जा रहा है। कितना cash जा रहा है, फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी जा रहा है। ठीक है, और सौ देना बाकी है, तो जो देना बाकी है उसको क्या कहते हैं, लायबिलिटी। तो आउटस्टैंडिंग सैलरी हमारी लायबिलिटी है, कितनी है, हंड्रेड, ये बढ़ रही है। ठीक है, और, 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 और हमारा कैपिटल कम हो रहा है, ध्यान देना, हमारा कैपिटल कम हो रहा है। कैपिटल हमारा कितने से कम होगा, जितना हमारा एक्सपेंस है। हमारा एक्सपेंस कितना है, फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी। तो फाइव फिफ्टी से कैपिटल कम हो गया और लायबिलिटी एक बढ़ गई। तो अल्टीमेटली आप लायबिलिटी साइड इम्पैक्ट देखेंगे कि फोर फिफ्टी से हमारा लायबिलिटी साइड कम हो रहा है और आपका एसेट साइड भी फोर फिफ्टी से कम हो रहा है। ठीक है, उसके बाद है bought motorcycle for personal use, तो इसको मैं बता चुका हूँ, ये ओनर का खर्चा है और cash जाएगा और साथ ही साथ कैपिटल भी जाएगा। तो cash बिजनेस के पास से जा रहा है और बिजनेस ओनर का कैपिटल भी तीन हज़ार से कम हो रहा है। ठीक है, तो हर एक ट्रांजैक्शन मेरे ख्याल से क्लियर होगा, कहीं कोई डाउट की गुंजाइश नहीं है। ठीक है, तो चलो फिर मिलते हैं अगले क्वेश्चन में। Bye bye.